हालो फ्रेंट्स स्वागत आपका चिराग क्लासेज के ओनलाइन यूट्यूब चैनल के उपर तो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग आई होप आप सब बढ़िया होगे तो फ्रेंट्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत जाद एंपूर्टेन रहने वाला है इस वीड मेडिकल भी होगा तो आखा मेडिकल भी आपका होने वाला है तो आखा मेडिकल किस प्रकार होगा और कैसे आप पैचाने के कि आपके आखे 6x6 है या नहीं है क्योंकि आप सभी को बता होगा ऐसा से जीडी के जो 2014 के नोटिपेकेसन है उसके अंदर ये बात बताए गई थी कि जो आपके आखे है वो 6x6 होनी चाहिए ठीक है तो आप कैसे पैचाने के सारी प्रोसेस इस वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हो इसके साथ साथ और कौन-कौन से आपके आखों के टेस्ट होने वाले है सारी जानकरी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी तो चैनल को शेर कीजिए वीडियो को एक वाल लाइक कर दीजियो चैनल को सब्सकैब कर दीजियाए और शेर कीजिए वीडियो को ठीक है ब्रें तो चलिए शूरू करते हो और आगे बड़ते हैं говорить वीडियो आज का मर रहने वाला आँखों की जांच की उपर ठीक है की कैसे इसकी जांच होती है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ अगर आप भी ससी जीडी बरती दो हजा चोईस पचीश यानी जो नहीं वाली वेकंसी अगर इसकी तयारी म होने वाली है परते एक बुक यहां पर आपकी टीशेस पैटन पर रहेगी परते एक बुक आपकी चैप्टर वाइज बुक रहेगी और अगर बात के सामाने गयान वाली बुक के अंदर तो इसके बारे इसके अंदर 2190 प्लस अबजेक्टिव टाइप की कृशन मिलेगे व इसके बुक का लिंक दिया है जाइए पर्चेज किजिए और अपनी तयारी को और भी ज्यादा बहतर बनाईए ठीक है तो सबसे पहले यहां पर आपकों की जाज के अंदर हम बात करते हैं कि आपकी जो सरजरी होती है क्या वो सरजरी अलाव होती है या नहीं होती है तो कंडियर का एक सवाल ये भी होता कि क्या सर लेजर यहां पर अलाव है या नहीं है तो फ्रेंट्स लेजर अलाव नहीं है हाँ आप लेजर करवा के जाएए मा लीजे आपको आपने लेजर करवा के गए और वहां पर आपके लेजर का पता नहीं चला तो आप पास हो सिक आपके आँख की जाच किस परकार की जाती है तो सबसे पहले एक आपको खड़ा कर दिया जाएगा इसके बाद में डोक्टर यहां पर या तो एक पेन ले लेगा या पिर कोई भी पोईंटर वगिरा वो ले ले लेगा और आपके आँखों की जाच करेगा कि आपकी नजर वो उस pain के उपर है या नहीं है ठीक है इस परकार आपके आँकों की जाज की जाएगी वहाई चारोतरब मतलब जो भी medical देने है उस candidate की आँके चारोतरब गूम रही है या नहीं गूम रही है क्योंकि फ्रेंट्स आप सभी को बता है जो फोजी होता है उसकी चारोतरब मतलब उसकी नजर होनी चाहिए जिस भी area में वो डोटी कर रहा है उसकी नजर चारोतरब होनी चाहिए तो इस वज़ए से यहाँ पर यह टेस्ट किया जाता है यहाँ पर रतोंदी, night planless और बेंगा पनी यह आपका allow नहीं है सीधा सीधा आपका reject कर दिया जाएगा ठीक है यह चीज़े आपका ध्यान में रखना है इसके बाद में अब यहाँ पर एक टेस्ट आपका यह भी होता है आँकों की जांच के लिए color vision टेस्ट अब यहाँ प आपको सुधार नहीं है फ्रेंट्स में आपको बता देता हूं सुधार की इसमें गुंजाइस बहुत कम होती है इसमें आपको क्या गरना होगा एक जो book आती है ठीक है वो book आपको उसके page रट लेना है ठीक है अब हो मतलब मालीजे इस दिन आपका medical है और आपको मालीजे क आपकी आँक की जांच कर रहा हूं में तो आपको यह बताना है कि सर जो आपने color vision वाली photo दिखाए थी उसमें यह यह number थे यह word थे ठीक है तो एक वार आप ध्यान से देख लीजेगा और comment box में इसका reply दीजेगा ठीक है इसके बाद में अब यहाँ पर आपके eye side भी check की जा की और यह आँक आपके 6 by 6 होनी चाहिए ठीक है 6 by 6 होनी चाहिए और जो right hand candidate है जो अपना सारा काम right hand से करता है उसकी जो left eye है वो 6 by 9 है तो उसको worth आई माने जाएगा हाला कि यहाँ पर आपके eye 6 by 6 मांगी जाती है अगर आप right hand है तो आपके जो right eye है वो तो 6 by 6 होनी ही चाह चाहिए और यह आपके 6 by 6 होनी चाहिए ठीक है और जो left hand candidate है उसका जो right eye है वो आपका 6 by 9 है तो कई वार उसको pass कर दिया जाता है तो यह चीज़ आपको दियान में रखना है मैंने eye दृष्टी आपको बता दी है आँक की जो eyesight होती है ठीक है और यहाँ पर यही चीज़ आ है या नहीं है तो इसके लिए friends मेरे पास एक चार्ट था यह चार्ट आपको ध्यान से देख लेना है यहाँ पर हो सकता आपको अलग word मिल जाए लेकिन जो size होती है वो words की वो यही रहने वाली है ठीक है जैसे अब यहाँ पर आप यह देख सेते हैं यह आपको alpha word capital में मिल स हैं ठीक है अब यहाँ पर पढ़ाते कैसे सबसे पहले आपकी एक को cover किया जाता है ठीक है या तो वहाँ पर दो medical मतलब जो medical officer होगा उसका एक सायोगी भी होगा ठीक है उसको वो बोलेगा कि इसकी एक आप बंद कर लीजिए ठीक है तो आपको friends एक आप जब भी आप बंद करते हैं तो उसको आँक को बंद नहीं करना है ऐसे आँक को बंद नहीं करना है उस आँक के उपर आपके या तो कोई plastic का जो गत्ता वगेरा होगा वो लगाए जाएगा ठीक है या पिर आपको हाथ से इस आँक को cover किया जाएगा तो आपको क्या है आँक को खुला रखना ह ठीक है क्योंकि मालीजे जैसे इस आंक का टेस्ट होता है तो इस आंक को बंद किया जाएगा ठीक है तुरंत उसके बाद में आपको इस आंक का बंद कर देए तो यह चीज़े आपको ध्यान में रखना है ठीक है आंक को बंद नहीं करना है बस आपके उपर जो कवर किया है यह चीज़े आपको ध्यान में रहनी चाहिए अब यहाँ पर आपको पता कैसे चलेगा कि आपकी आँख six by six है या नहीं तो अगर आप एक आँख बंद करके यह लाइन अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपकी आँख six by six है ठीक है आपको कमेंड बोक्स में बताना है कि six by six वाले line में कौन गों से अक्सल लिखे हुए ठीक है इसके बाद में अब माल लीजिए आप यहाँ तक पड़ पाते हैं कौन सी? six by eight तक यहाँ तक अगर आप पड़ पाते हैं तो आपकी आँख six by eight है अगर आप यहाँ तक पड़ पाते हैं ठीक है और इसके नीचे वाले तक पढ़ पाते हैं और आप नीचे वाली नहीं पढ़ पाते हैं तो आपका आग 6x11 है ठीक है इसी प्रकार 6x20, 6x30, 6x7 ठीक है यह चीज आपको ध्यान में रखना है और यही चीज यह है पर इसी प्रकार मार्किंग की जाती है तो I hope आपको यह सारी चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी कौन-कौन से टेस्ट होते हैं वह भी मैंने आपको बता दिये ठीक है और इसके बाद में एक वार में आपको और बता देता हूं कि जैसे आपकी द्रश्टी चेक की जाती है वीजन टेस्ट किया जाता है 6x6 है या नहीं है तो वह आपको जैसे word पढ़वा विबिन आकार के एकसर पढ़ाने के लिए कहा जाता है ठीक है मतलब आपको 6 मेटर की दूरी या 20 स्पीट की दूरी पर आपको खड़ा कर दे जाता है और कुछ वैड या आपको कुछ वस्तुई भी दिखा सकते हैं ठीक है तो इस प्रकार आपकी दूर की दरश्टी चेक क जांच होती है ठीक है आपकों में कोई इस्ता ही विक्रती जैसे कि बेंगापन है और या अन्य किसी परकार की समझ्या नहीं होनी चाहिए तो यह चीज़े आपको द्यान पर रहना है अगर सभी प्रिक्शनों में आपकी दृष्टी सामाने है और कोई विकार नहीं पाये जाता है तो आप SSE GD Medical Test में इस इस इसे को पास कर लेंगे ठीक है यह सारी चीज़े इस Medical Test में होती है तो I hope आपको सारी जानकर यह अच्छी से समझ में है योगी फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है तो आपको लिए बूख सकते है मैं परतेग बच्चे का जाए हिंद, जाए बारत, वान देमात!